नर्मदापुरम मुख्यालय से कुछ ही दूरी पर नर्मदा नदी और तवा नदी की भूमि में सैकड़ों बाग बगीचे पल्लवित हो रहे हैं। जिला मुख्यालय से लगे हुए नर्मदा और तवा नदी के किनारे के पास वाले लगभग एक दर्जन गाँव कई किसानों ने अपने खेत में तथा खेत की मेड़ पर लगाई कटहल से अच्छी खासी कमाई कर रहे हैं। अब फसल आना शुरू हो चुकी है, पर अभी से ही कटहल की डिमांड अनेक जिलों में के साथ साथ ही प्रदेश के महानगरों में भी होने लगी है। किसान के खेत नदी के किनारे होने के कारण पानी की मात्रा पर्याप्त होने से हरियाली बनी रहती है। क्षेत्रों में बाग बगीचे बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ के बगीचों में कटहल की पैदावार बढ़ती जा रही है। एक और नर्मदापुरम जिला धान गेहूँ में नाम कमा चुका है। अब यहाँ पर बगीचों में लगने वाली कटहल की खेती किसानों का लाभ का धंधा साबित हो रही है, जिसके कारण यहाँ के किसानों की किस्मत चमक रही है। नर्मदापुरम के जिला मुख्यालय से करीब माँ नर्मदा नदी के आसपास करीब एक दर्जन गाँव बसे हुए हैं, जिनमें कटहल के पेड़ों में कटहल लगी हुई है। कुछ गाँव धानाबड़, रायपुर, बांद्रावान, जासलपुर, डोंगरवाड़ा, सांगाखेड़ा, कुलामड़ी, रैसलपुर, रंडाल, पवारखेड़ा, निमसाड़िया एवं पथौड़ी सहित आसपास के गाँवों में किसानों ने पौधे को बड़े जतन और लगन से लगाया हुआ है। अब वह तेजी से फलने फूलने लगे हैं। वृक्षों में लगभग तीन से पाँच किलो की इस समय कटहल हो चुकी है, जो कि अब बड़ी होने के बाद लगभग दस से पंद्रह किलो की कटहल बन जाएगी, जो कि बाजार में बिकने लगेगी। अभी बाजार में कम मात्रा में कटहल पहुँच रही है। जल्द ही बड़ी कटहल भी मार्केट में आने लगेगी।
मेरा नाम मदनेश पटेल है और ये फसल करीब पंद्रह बीस साल से कर रहे हैं।
कहाँ कहाँ तक डिमांड है अपनी यहाँ के कटहल की?
इसकी डिमांड एमपी के बाहर भी है और पूरे एमपी में महाराष्ट्र, जबलपुर, भोपाल, सभी जगह इसकी डिमांड है।
की कटहल लगी है होंगी और कब ये फुल रूप में आ जाते हैं अपने?
अभी तो पेड़ पर करीब तीन से पाँच किलो की कटहल है। अभी एक महीने के बाद ये कम से कम पंद्रह बीस किलो का हो जाता है।
एक पेड़ में लगभग कितनी कटहल निकलती है?
एक पेड़ में करीब पंद्रह से बीस कुंटल कटहल आराम से निकल जाती है।